Hi, good morning to all. मैं doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे कि सर्दियों में हार्ट अटैक की रिस्क क्यों बढ़ जाती है। अपने शरीर में जो बॉडी की एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए ऑटोनोमिक नर्व सिस्टम रहता है और उसके दो पार्ट रहते हैं, एक पैरासिम्पैथेटिक रहता है, दूसरा sympathetic पार्ट रहता है। तो सर्दियों में अपने sympathetic activity है जो बढ़ जाती है। sympathetic activity बढ़ने के कारण अपने पूरे शरीर में जो नेरोइंग हो जाती है ब्लड वेसल्स की, जिसको वेजो कंस्ट्रिक्शन बोलते हैं, यानी जो शरीर की पूरी नसें हैं वो सिकुड़ जाती हैं। उसके कारण अपना बीपी बढ़ जाता है और हार्ट को एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है सेम अमाउंट में ऑक्सीजन और ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए। तो इस कारण सर्दियों में हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि हार्ट पे एक्स्ट्रा प्रेशर आ जाता है। दूसरा यह है कि सर्दियों में अपने बॉडी टेम्परेचर एकदम से डाउन आ जाता है, यानी अपना जो बॉडी का टेम्परेचर है वो कम हो जाता है, तो उसको मेंटेन करने के लिए हार्ट को डबल काम करना पड़ता है। तो वो भी एक फैक्टर है हार्ट अटैक की चांस को बढ़ाने के लिए। सर्दियों में जैसे कॉमन कोल्ड होता है, infection हो जाता है, तो वो पूरी बॉडी में अपना inflammation बढ़ा देता है और inflammation बढ़ने से अपने बॉडी के जो एंडोथीलियम है, इनर लाइनिंग है, वो डैमेज होती हैं और जो प्लाक रहता है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसके कारण प्लाक रैप्चर के चांसेस बढ़ जाते हैं। और प्लाक रैप्चर यदि हो जाएगा तो वहाँ पे क्लोट बन जाता है और वो हार्ट अटैक को बढ़ा देता है। सर्दियों में ये भी देखा गया है कि जो pollution है वो ज़्यादा हो जाता है और जो pollution के जो पार्टिकल्स रहते हैं वो अपने बॉडी में चले जाते हैं और पूरा inflammation को स्टार्ट कर देते हैं। inflammation होता है और वो एंडोथीलियम को डैमेज करते हैं। सर्दियों में ठंड के कारण अपन बाहर ज़्यादा जाना पसंद नहीं करते हैं और अपन physical activity को भी कम कर देते हैं। तो physical activity अपन प्रॉपर कर नहीं पाते हैं और खाने का अपन ज़्यादा ध्यान नहीं रखते हैं। अपन सर्दियों में एक्स्ट्रा खाते हैं और जो हेवी डाइट लेते रहते हैं, फैटी डाइट है, हाई कोलेस्ट्रॉल डाइट लेते रहते हैं। इसके साथ साथ अपन कुछ लोग हैं जो पहले से ही यदि tobacco लेते हैं या Smoking करते हैं तो सर्दियों में उनके लिए वो और भी हानिकारक हो जाती है, क्योंकि Smoking से अपने वेजो कंस्ट्रिक्शन होता है और वेजो कंस्ट्रिक्शन होने के कारण वो अपना शरीर में बीपी बढ़ा देती है, हार्ट रेट बढ़ा देती है और हार्ट को फिर एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ता है ब्लड सप्लाई के लिए। और इस तरह ठंड में ये कुछ फैक्टर हैं जो हार्ट अटैक की रिस्क को, हार्ट फेल्यूर है, स्ट्रोक है, सीओपीडी की रिस्क को बढ़ा देते हैं। अब इनसे बचने के लिए अपने को कुछ उपाय रहते हैं। तो ठंड में सबसे पहला है कि आप प्रॉपर अपने आप को कवर करके रखें, ठंड से बचें। उसके लिए आप कपड़े अपने लेयर्स में पहने, जैसे इनर पहन लिया, स्वेटर पहन लिया, ऊपर जैकेट पहने, तो जिससे प्रॉपर आपको अपना बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहे।
दूसरा, खाने में आप अपना प्रॉपर ध्यान रखें, हाई फाइबर और फ्रूट डाइट लें आप, कोलेस्ट्रॉल और फैट वगैरह कम लें। Physical activity यदि आप, आप बाहर नहीं जा पा रहे हैं, आप अपने घर के अंदर ही Physical activity कर सकते हैं, कुछ योगा कर सकते हैं, तो वो Physical activity आप ज़रूर करें। यदि कोई आपकी Smoking की हैबिट है, tobacco है, तो उसको आप छोड़ दें तो बहुत अच्छा है, या उसको कम, बहुत ही कम करें। और यदि आपका पहले से ही आपके बीपी ज़्यादा रहता है, आप बीपी की medicine ले रहे हैं या हार्ट की medicine ले रहे हैं, तो वो आप अपनी कंटिन्यू करें और अपना बीपी रेगुलर आप चेकअप करवाते रहें, क्योंकि ठंड में बीपी अपना बढ़ जाता है, तो अपने बीपी की medicine को एडजस्ट करना पड़ सकता है। तो यदि बीपी अपना ज़्यादा रहता है तो वो डोज आप टेबलेट अपनी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लें और उसको प्रॉपर मेंटेन रखें। इस तरह ये कुछ रिस्क फैक्टर हैं और उससे बचाव हैं कुछ। यदि आप इनको प्रॉपर फॉलो करेंगे तो सर्दियों में आप अपने हार्ट को हेल्दी रख पाएंगे।